प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भूटान नरेश जिग्मे खेसर के साथ गर्मजोशी भरी बैठक की है। पीएम नरेंद्र मोदी और भूटान के नरेश ने राष्ट्रीय सुरक्षा हितों पर ध्यान देने के साथ ही संबंधों का विस्तार करने के लिए पांच सूत्री व्यापक रोड मैप पर ध्यान केंद्रित करते हुए बात की। पूर्व कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद ने जम्मू कश्मीर में हुए कार्यक्रम में pm modi की तारीफ की है। उन्होंने कहा है, मैंने कई मुद्दे को लेकर के pm modi की कितनी आलोचना की, लेकिन वह उनके प्रति बहुत उदार रहे और उन्हें अनुच्छेद 370 और सीएए के सहित कई मुद्दे पर उनके खिलाफ दिए गए तीखे बयानों के बावजूद उन्होंने उनसे बदला लेने की कोशिश नहीं की। पूर्व सीएम उद्धव ठाकरे ने अपनी पार्टी की महिलाओं पर थाने पे हुए हमले को लेकर के शिंदे गुट पर हमला किया है। उन्होंने कहा है कि आनंद दिघे के थाने को गुंडों की थाने करने का प्रयास चल रहा है। ठाकरे ने कहा है कि एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री नहीं गुंडा मंत्री कहना चाहिए। उन्होंने डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस ठाकरे को बेकार गृह मंत्री बताया है। वहीं नागपुर में वीर सावरकर गौरव यात्रा कार्यक्रम को संबोधित करते हुए देवेंद्र फडणवीस ने उद्धव ठाकरे को जवाब दिया। उन्होंने फिल्म पुष्पा के डायलॉग के स्टाइल में कहा है, मैं फरतूस नहीं करतूस हूँ, झुकेगा नहीं साला। तेलंगाना बीजेपी चीफ बंदी संजय कुमार को पुलिस ने करीमनगर स्थित आवास से हिरासत में ले लिया है। तेलंगाना बीजेपी चीफ ऐसे समय पर हिरासत में लिया गया है जब तीन दिन बाद 8 अप्रैल को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राजकीय दौरे पर पहुंचने वाले हैं। एक न्यूज रिपोर्ट के अनुसार पुलिस देर रात करीमनगर में बंदी संजय के आवास पर पहुंची और उन्हें हिरासत में ले लिया। बॉम्बे हाई कोर्ट ने कहा है कि दो वयस्कों के बीच संबंध में खटास पैदा हो जाना या रिश्ते की शादी परिणत न होने मात्र उनमें से एक बाद बलात्कार आरोप नहीं लग सकता है। जस्टिस भारती डोगरे ने 24 मार्च को दिए गए अपने फैसले में बलात्कार के आरोपी व्यक्ति को बरी कर दिया है। गौरतलब है कि एक महिला ने उस व्यक्ति के खिलाफ उपनगरीय वर्सोवा थाना 2016 में बलात्कार का मामला दर्ज किया था। इस मामले के फैसले की प्रति इस सप्ताह उपलब्ध हो पाई। कल रात महाराष्ट्र के नंदुरबार शहर में दो गुटों के बीच पत्थरबाजी हो गई। पथराव में दो पुलिसकर्मी घायल हो गए। हंगामे की वजह अभी तक साफ नहीं हो पाई है। वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने जानकारी दी है, अब तक छह से सात लोगों को गिरफ्तार किया गया है जिन्होंने पत्थरबाजी की शुरुआत की थी। ये पत्थरबाजी दो गुटों के बीच आपसी विवाद के कारण बताई जा रही है। सुप्रीम कोर्ट आज कांग्रेस समेत चौदह राजनीतिक दलों की उस याचिका पर सुनवाई करेगा जिसमें केंद्रीय जांच एजेंसी के दुरुपयोग का आरोप लगा है। विपक्षी दलों की याचिका पर प्रधान न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली तीन सदस्यीय पीठ मामले में सुनवाई करेगी। इस याचिका में भविष्य के लिए दिशा निर्देश जारी करने की मांग की गई है। कर्नाटका विधानसभा चुनाव से पहले कन्नड़ फिल्म स्टार सुदीप और दर्शन तूगुदीपा भाजपा में शामिल होने की संभावनाएं कई मीडिया रिपोर्ट्स में इसका दावा किया गया है और साथ ही पार्टी सूत्रों के मुताबिक दोनों कलाकार दोपहर दो बजे आसपास कर्नाटका के बेंगलुरु की एक निजी होटल में पार्टी में शामिल होंगे। मई महीने में नौवें वर्ष में प्रवेश करने जा रही मोदी सरकार इस जश्न को मनाने के लिए एक व्यापक रणनीति तैयार कर रही है। बता दें कि 2024 में आम चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में सरकार गरीबों के कल्याण के लिए शुरू की गई अपनी योजना के लिए दीर्घकालिक परिणामों के बारे में लोगों को बताने के लिए प्रचार प्रसार में ध्यान केंद्रित कर रही है।
कांग्रेस नेता राहुल गांधी मानहानि मामले के बाद पार्टी से सतर्क नजर आ रही है। खबर है कि कांग्रेस ने कर्नाटका विधानसभा चुनाव के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पे सीधे हमला करने से बचने के लिए कहा है। 2019 में रैली के दौरान मोदी सरनेम को लेकर के विवादित टिप्पणी करने के चलते मार्च में ही सूरत की कोर्ट ने राहुल गांधी आपराधिक मानहानि मामले में दोषी ठहराया था। अगले साल आंध्र प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में बीजेपी यहां सरकार बनाने के लिए आज से ही कोशिश करना शुरू कर चुकी है। अभिनेता राजनेता पवन कल्याण ने नई दिल्ली बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की है। हालांकि मुलाकात के बाद कहा है कि आंध्र प्रदेश में अगले साल होने वाले चुनाव के लिए चुनावी गठबंधन पर फैसला करने के लिए और बातचीत की जरूरत है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत एक बार फिर कोरोना वायरस से संक्रमित हो गए। अशोक गहलोत ने खुद ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है। उन्होंने लोगों से कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने की अपील की है। भारत को लेकर के चीन हर रोज कोई ना कोई नया पैतरा अपनाता रहता है। सीमा पे तनाव के बीच अब चीन ने नई चाल चली है। ड्रैगन ने दो भारतीय पत्रकारों का वीजा फ्रीज कर दिया है। दोनों पत्रकार छुट्टी पे भारत आए थे और जब वापस जाने लगे तो उन्हें चीन ने प्रवेश देने से इनकार कर दिया। चीन ने ये कदम भारत सरकार के उस फैसले के बाद उठाया है जिसमें भारतीय विदेश मंत्रालय ने एक चीन पत्रकार को देश छोड़ने के लिए कहा था। राजस्थान में विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं, प्रदेश में वैसे वैसे सियासी माहौल गर्म होता जा रहा है। सियासत की गलियों में बगावत से लेकर के कयासों का दौर शुरू हो गया है। इस बीच प्रदेश की राजनीति का सियासी पारा चढ़ने वाली है। तस्वीर जो सामने आई है, दरअसल सोशल मीडिया पे आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के प्रमुख हनुमान बेनीवाल के साथ एक तस्वीर वायरल हो रही है। इस फोटो के सामने आने के बाद राजस्थान की सियासत में कई तरह के कयासों का जन्म दे रहा है। योगी सरकार में जीरो टॉलरेंस की बात कही जा रही है, लेकिन भ्रष्टाचार हर तरफ दिख रहा है। ऐसे में एक मामला गाजीपुर के बिरोना ब्लॉक में अंतर्गत बनाई गई एक सड़क में देखने को मिला है, जहां एक ठोकर से ही सड़क उखड़ जाती है और भ्रष्टाचार की पोल खोल देती है। इस घटना का एक वीडियो भी वायरल हो चुका है, जिसके बाद विभागीय अधिकारियों ने आनन फानन में सड़क को रातों रात सही करने की कोशिश भी की, लेकिन सड़क की हालात ठीक नहीं हो पाई। बिहार के मुख्यमंत्री बीजेपी नेता को बम से उड़ा देने की धमकी देने वाले शख्स उसका दोस्त निकला है। उसने दावा किया है कि ये उसे अप्रैल फूल बनाने के लिए किया गया मजाक था। पुलिस ने ये जानकारी दी है। मुजफ्फरपुर के काजी मोहम्मदपुर निवासी बीजेपी नेता देवांशु किशोर को 1 अप्रैल को दो व्हाट्सएप कॉल आए थे, जिसमें फोन करने वाले ने उन्हें गंभीर परिणाम भुगतने की धमकी दी थी। फोन करने वाले ने कहा था कि आप हिंदूवादी नेता होने के दावा कर रहे हैं, मैं आपको मार दूंगा और आपके पूरे घर को उड़ा दूंगा। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने पश्चिम बंगाल सरकार को नोटिस भेज के राज्य में बाल विवाह की शिकायतों के संबंध में राज्य के अधिकारियों द्वारा लापरवाही बरतने के आरोप पर स्पष्टीकरण मांगा है।
हरियाणा के झज्जर जिले के बहादुरगढ़ के सेप्टिक टैंक में पाइप बिछाते समय जहरीली गैस की चपेट में आने से दो प्रवासी मजदूर सहित चार लोगों की मौत हो गई है। पुलिस ने ये जानकारी दी है। पुलिस ने बताया कि घटना जखोड़ा गांव में उस समय हुई एक राजमिस्त्री और कुछ मजदूर टंकी की मरम्मत कर रहे थे। इंदौर में मानव तस्करी का मामला सामने आया है, जहां एक नाबालिग अपहरण का पचास हजार रुपए में बेचने का प्रयास किया गया है। अपने मकसद में नाकामयाब हुए तो नाबालिग को मौत के घाट उतार दिया। वहीं पुलिस ने पूरे मामले में एक ही परिवार के चार सदस्यों को आरोपी बनाकर दो महिला आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं दो आरोपी की तलाशी जारी है। स्कूल के टीचर और कविता पाठ करने वाले की किसी से क्या दुश्मनी हो सकती है, लेकिन बदमाशों ने बेरहमी से चाकू के उन पर ताबड़तोड़ वार किए और फरार हो गए। ये मामला कोटा के संभाग के झालावाड़ का है, जहां स्कूल की छुट्टी होने के बाद टीचर अपने घर जा रहे थे, तभी रास्ते में ही बदमाशों ने हमला कर दिया। बूस्टर शॉट्स की कमी और मुंबई और महाराष्ट्र में कोविड मामलों के बढ़ने के बीच राज्य के स्वास्थ्य मंत्री तानाजी सावंत ने कहा है, घबराने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि स्थिति पर लगातार नजर रखी जा रही है। कोविड 19 के प्रकोप की शुरुआत में मुंबई और महाराष्ट्र में सबसे अधिक प्रभावित हुई है। मुंबई में एक हज़ार नवासी और महाराष्ट्र में तीन हज़ार पाँच सौ बत्तीस एक्टिव केस दर्ज किए गए। छह जिलों में पॉजिटिव रेट दस फीसदी से अधिक है। बीजेपी के नेता और महाराष्ट्र के मंत्री चंद्रकांत पाटिल ने कहा है कि शिवसेना के प्रमुख उद्धव ठाकरे को अपने शब्दों का प्रयोग सावधानी से करना चाहिए। ठाकरे ने दिन में राज्य के गृह मंत्री देवेंद्र फडणवीस पर निशाना साधा और ठाणे के शिवसेना की एक महिला कार्यकर्ता पर कथित हमले के बाद उन्हें बेकार कहा था। पाटिल ने आगे कहा है कि उद्धव ठाकरे राज्य में सत्ता गंवाने के बाद निराश हैं, उन्हें शब्दों का प्रयोग सोच समझ के करना चाहिए, नहीं तो राज्य की जनता उन्हें सबक सिखाएगी। योगी आदित्यनाथ सरकार के मंत्री हुए कोरोना पॉजिटिव, जानिए अब कैसा है हाल। पिछले दो से तीन दिन स्वास्थ्य गड़बड़ लगने के चलते कराया था कोविड टेस्ट। कल मंत्री सूर्य प्रताप शाही को कोविड रिपोर्ट पॉजिटिव आई। फिलहाल होम आइसोलेशन में मंत्री सूर्य प्रताप शाही हैं। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप न्यूयॉर्क में पेशी के बाद वापस फ्लोरिडा लौट आए हैं। यहां उन्होंने अपनी पेशी को लेकर के सार्वजनिक बयान जारी किया है। उन्होंने कहा है, मैंने कभी नहीं सोचा था कि अमेरिका में ऐसा कुछ हो सकता है। मैंने अपने देश के निडरता से रक्षा करने के लिए एकमात्र अपराध किया था। हमारा देश नर्क में जा रहा है। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप एडल्ट फिल्मों की एक्ट्रेस को मुंह बंद रखने के लिए पैसे देने के आरोप में जुड़े केस की सुनवाई के लिए मनहटन कोर्ट पहुंचे थे। पेशी से पहले मनहटन जिला अटॉर्नी कार्यालय में उन्हें गिरफ्तार किया था। ट्रंप पर चौंतीस आरोप लगाए गए हैं। कोर्ट ने उन पर एक दशमलव दो दो डॉलर की जुर्माना भी लगाया है। ये पैसा एडल्ट स्टार स्टॉर्मी को दिया जाएगा।
बीजेपी नेता सुशील मोदी की अध्यक्षता वाले संसदीय पैनल में अपनी रिपोर्ट में लोकपाल के प्रदर्शन से असंतोष जताया। लोकपाल के एक नए व्यक्ति पर मुकदमा नहीं चलाया। भारत के लोकपाल के पास पिछले चार सालों में सरकारी अधिकारियों के खिलाफ लगभग अड़सठ फ़ीसदी भ्रष्टाचारी की शिकायत बिना किसी कार्रवाई से निपटा दी गई है। लोकपाल के कार्यालय ने एक संसदीय पैनल की ये जानकारी दी है। बताया गया है कि केवल तीन शिकायतों की पूरी तरह से जाँच की गई है। नब्बे फ़ीसदी शिकायत निर्धारित प्रारूप में नहीं थी। देश में एक बार फिर कोरोना मामले डराने लगे। केस में बढ़ोतरी के साथ अब मौत के मामले भी हर दिन रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। राजधानी दिल्ली में बीते दिन एक व्यक्ति की कोरोना से मौत हो गई है। वहीं महाराष्ट्र में 711 मामले सामने आने के साथ चार लोगों ने कोरोना के कारण दम तोड़ दिया है। उत्तराखंड में कोरोना ने टेंशन बढ़ा दी है। 20 दिनों में ये कुल तीन लोगों की डेथ हो चुकी है। पंजाब भी एक बार फिर कोरोना के आसार दिखाने लगा है। राज्य में स्वास्थ्य मंत्रालय ने बीते 24 घंटे के आंकड़े जारी कर बताया है कि होशियार और जालंधर में कोरोना में दो लोगों की मौत हो गई है। वहीं अड़तीस नए मामले दर्ज किए गए हैं। जारी आंकड़ों के मुताबिक देश भर में मरने वाले नौ कोरोना मरीज में से दिल्ली और पंजाब से दो दो मौत हुई है। जम्मू कश्मीर, महाराष्ट्र और उत्तराखंड में से एक एक मरीज की मौत दर्ज की गई। उमेश पाल अपहरण मामले में अतीक अहमद के साथ उनके वकील सौलतन हनीफ को भी उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। अपहरण के इस मामले में वकील खान सौलतन हनीफ की मिलीभगत संदेह पे परे साबित हुए। कोर्ट में साबित हुआ है कि वकील खान सौलतन हनीफ पहले से ही अतीक के चकिया कार्यालय में मौजूद था। उसके हाथ में एक कागज था जिसमें अतीक के समर्थन में बयान लिखा हुआ था। आईपीएल में आज राजस्थान रॉयल्स और पंजाब किंग्स के बीच टक्कर होगी। राजस्थान रॉयल्स की कप्तानी जहां संजू सैमसन के हाथों में है, वहीं पंजाब के लिए इसी सीजन में शिखर धवन कप्तानी कर रहे हैं। यहां दोनों कप्तान अपनी अपनी टीम को इस सीजन का पहला मैच जिता चुके हैं।